front elevation एक ऐसी चीज़ है जो भी हमें घर में घुसने से पहले ही घर के बारे में काफ़ी कुछ बता देती है। फ्रेंड्स, जब भी हम किसी घर के सामने से गुजरते हैं तो हम उसकी हमेशा फ्रंट या फ्रंट पिक्चर ही देखते हैं। तो फ्रेंड्स, जो फ्रंट पिक्चर दिखेगी आपको उसको डिज़ाइनिंग करने में सबसे पहले इस दिमाग लगाना होगा, या इंटीरियर डिज़ाइनर को भी या आर्किटेक्ट को सबसे पहले जो उसकी front elevation के ऊपर दिमाग लगाना पड़ता है। फ्रेंड्स, मैं आज आपको 14-15 घरों के फ्रंट एलिवेशंस दिखाऊंगा जो कि मॉडर्न स्टाइल में भी हैं, साथ के साथ हमारा जो नए Spanish style होम्स में चल रहे हैं उस तरीके से भी फ्रेंड्स मैं दिखाऊंगा। तो ये सारे के सारे फ्रेंड्स, अगर जो आप ये पूरा वीडियो देख लेंगे तो आपको front elevation के बहुत सारे आइडियाज़ मिल जाएंगे। फ्रेंड्स, मेरा नाम है अंशुल, आप देख रहे हैं technocrat anshul. अगर जो आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबा दें और बेल आइकन को भी दबा दें। नेक्स्ट घर की तरफ जो कि है 200 गज का घर, और इसकी front elevation एक मॉडर्न लुक की एलिवेशन है। इसके अंदर हमने ग्लास का वर्क किया है, वुडन टाइलिंग का वर्क किया हुआ है। तो आप फ्रेंड्स इसी तरीके से आप भी इस तरीके की एलिवेशन कर सकते हैं। इसकी जो चौड़ाई है फ्रेंड्स, ये 30 फुट का चौड़ाई का फ्रंट है, तो मतलब ये 30 फुट की front elevation है। तो ये बहुत ही सुंदर एलिवेशन है। देखिए इसके अंदर ग्लास का भी सुंदर वर्क है। फ्रेंड्स, ये मेरे खुद शूट की हुई है सारी की सारी। आपने अगर जो पर्सनली विजिट करनी है या आपने इसको घर को खरीदना है तो नीचे दिए मोबाइल नंबर पर आप मुझे कॉल कर सकते हैं। आप भी देखिए फ्रेंड्स, इसके अंदर हमने ब्राउन टाइलिंग और ब्राउन का कितना अच्छा वर्क किया हुआ है। इसके अंदर जो हमारा front elevation के अंदर जो हमारा विंडो लगी हुई है वो भी बहुत सुंदर है। इसी तरीके से फ्रेंड्स अब नेक्स्ट घर की तरफ चलते हैं। ये भी है ब्राउन लुक, ये भी करीबन 30 फुट की चौड़ाई में है, तो 30 फुट का एलिवेशन है। इसके अंदर हमने जो टॉप पे हमने इसके अंदर जो पाइप्स का वर्क किया हुआ है, इसी तरीके से आप भी इसके अंदर एक चीज़ मिसिंग है। अभी हमने इसके अंदर जो ग्लास के हमने इसके अंदर रेलिंग्स लगानी थी तो वो पेंडिंग है। इसी तरीके से आजकल ग्रे तरीके का, ग्रे कलर का हमारी ग्रिल्स का डिज़ाइन चल रहा है, तो इसी तरीके से आप भी डिज़ाइन कर सकते हैं और ब्राउन तरीके का डिज़ाइन कर सकते हैं। तो ब्राउन और ग्रे ग्रिल्स का अच्छा डिज़ाइन चल रहा है आजकल। इसी तरीके से आप भी अपना गेट डिज़ाइन कर सकते हैं। तो ये सुंदर डिज़ाइन है। इसी तरीके का लुक आपका आजकल इंटरनेशनल लुक का डिज़ाइन चल रहा है। तो अगर जो आपको वुडन टाइप का लुक पसंद है तो इस तरीके से आप ब्राउन टाइलिंग का वर्क कर सकते हैं, तो आपको अच्छा लगेगा। अब चलते हैं हम नेक्स्ट एलिवेशन की तरफ, जो कि बहुत छोटी एलिवेशन है, 20 फुट की चौड़ाई में एलिवेशन है। लेकिन इसमें हमने फ्रेंड्स जो ऊपर है अच्छा MDF का काम किया हुआ है। जाली जो है MDF की जाली है, आपको दिखेगी, लेकिन ग्लास के साथ ग्लास है, ब्राउन ग्रे, जो ग्रे लुक अच्छा दे रहा है। देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा लुक दे रहा है। ये बहुत छोटी है, ये तकरीबन 20 फुट की लंबाई चौड़ाई है, खाली चौड़ाई है, और ये 20 फुट की एलिवेशन है। तो इस तरीके से आप भी नया डिज़ाइन है, ये पूरा का पूरा प्रॉपर बहुत सुंदर है। देखिए इसके अंदर हमने ग्लास का वर्क किया हुआ है, तो ये थोड़ा लुक पीछे से सन पड़ रहा है तो आपको थोड़ा लुक कम नज़र आ रहा होगा, लेकिन ये बहुत ही सुंदर लुक है। देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप ग्रे और वाइट में प्रॉपर कुछ, इसमें ज़्यादा हमारा पैसा नहीं लगेगा, इसमें सिंपल डिज़ाइन है। तो इस तरीके से आप भी अपना ग्लास के साथ और ब्राउन और ग्रे इस तरीके से आप कर सकते हैं। जो डार्क ब्राउन चॉकलेट ब्राउन का चल रहा है और ब्लैक ग्रेनाइट का सुंदर काम है। तो इसी तरीके से आप भी अपना frontdesign कर सकते हैं। ये बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है और साथ में जो हमने ब्लैक ग्रेनाइट उसके साथ जो ग्रे हमने लुक दे रहे हैं, तो इस तरीके से है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट होम की तरफ, जो कि है Spanish style home. Spanish का मतलब होता है कि हमारी थोड़ी बहुत विंडोज़ हों और बालकनी हो जो दिखती हो अलग से, और साथ में जो हमारा एलिवेशन के ऊपर हमारी जो हट टाइप होते हैं तो उसमें Spanish स्टाइल के होम्स बोला जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये Spanish स्टाइल का होम्स है, इसमें बालकनी है। ये सिर्फ 20 फुट की चौड़ाई में front elevation है। कितना सुंदर front elevation है। और देखिए हट का काम है और उसमें dark brown light brown colour है घर का, कितना सुंदर एलिवेशन दे रहा है। फ्रेंड्स, आप भी इसी तरीके से आप अपने घरों को डिज़ाइन कर सकते हैं। देखिए कितना सुंदर एलिवेशन है, हमने इसके अंदर प्लांट्स भी रखे हुए हैं। तो ये Spanish स्टाइल होम्स बोले जाते हैं जो आजकल नॉर्मल जो आजकल चल रहे हैं, जो बोलते हैं कि ये 2 स्टोरी का Spanish style front elevation है। कितना सुंदर है। जितने भी मैं घर दिखाऊंगा 2 स्टोरी के एलिवेशन चलाऊंगा, क्योंकि 2 स्टोरी में ही एलिवेशन बन पाती है ठीक ठाक। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स आप भी अपने घरों में डिज़ाइन कर सकते हैं कितना सुंदर एलिवेशन डिज़ाइंस को। कि देखिए फ्रेंड्स, हम नेक्स्ट घर की तरफ जो कि है स्मॉल, मतलब 20 फुट की चौड़ाई में हमने इसमें जो ग्लास का वर्क किया हुआ है रेलिंग के अंदर, स्टील की रेलिंग्स हैं, बहुत सुंदर हैं। ये स्मॉल घर है, अगर जो आप स्मॉल डिज़ाइन में सस्ते डिज़ाइन में करना चाहें तो इसी तरीके से आप भी कर सकते हैं। इसमें हमने जो ग्रिल्स का है वो सिंपल हमने वाइट कलर की ग्रिल्स रखी हुई हैं, इस तो भी आप भी इसी तरीके से अपना ग्रिल्स का डिज़ाइन कर सकते हैं। तो ये नॉर्मल जो आजकल घर हैं तो सुंदर भी लगेंगे लुक देखने में और सस्ते भी होंगे। इसी तरीके से हम चलते हैं हम सेकेंड घर की तरफ, जो कि है हम इसकी जो चौड़ाई है करीबन 25 फुट का चौड़ाई है फ्रंट इसका। तो ये फ्रेंड 150 गज का घर है और इसके अंदर हमने जो साइड में, बिल्कुल साइड में हमने एक ब्राउन पट्टी का वर्क कर दिया है, पूरा का पूरा ब्राउन टाइलिंग का वर्क है। तो एक टाइलिंग ये होता है कि एक बारी आपकी लग गई पूरे घर में जो front elevation के ऊपर, तो बार बार हमेशा पेंट की ज़रूरत नहीं रहेगी। तो इसमें ये होता है कि हमारी मेंटेनेंस का खर्चा कम रहता है। तो एक बारी लग गई तो ये जो टाइलिंग का खर्चा आता है तकरीबन 100 रुपये से 150 रुपये स्क्वायर फुट का खर्चा आता है। तो ये आप इस हिसाब से अपना डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट घर की तरफ। इसके अंदर भी हमने लाइट ब्राउन इटालियन जो मार्बल टाइल चलती हैं उस तरीके का घर है और साइड में हमने ग्लास रेलिंग और ग्लास स्टील का रेलिंग का वर्क किया है। तो ये आजकल नॉर्मल ही चल रहा है घरों के अंदर। तो आपने अगर जो ठीक ठाक पैसे खर्चने हैं तो ये आप खर्च सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर स्टील रेलिंग अच्छी लुक दे देती है, अच्छी लुक के साथ डिज़ाइन है। देखिए ब्राउन कलर का अच्छा डिज़ाइन है, इसके अंदर जो हमारी जो फ्रंट वॉल है उस पर भी अच्छा डिज़ाइन है। इसी तरीके से आप भी डिज़ाइन कर सकते हैं। और ये देखिए जो पिलर्स हैं गेट के, उसके भी अच्छा ब्राउन कलर का लुक है। और उसके अब चलते हैं नेक्स्ट घर की तरफ। ये बिल्कुल नहीं नॉर्मल का जाली वाला डिज़ाइन है, सिंपल हमने इसके अंदर ये जो टाइलिंग का इस्तेमाल किया है, नॉर्मल टाइल्स जो लगती हैं वो एक नॉर्मल चल रही हैं, तो इसमें हमने simple brown light brown colour का और ग्रे कलर की हमारी जो साथ में गेट्स और ग्रिल्स हैं, देखिए ग्रे कलर के हैं। तो ये सिंपल नॉर्मल डिज़ाइन है और इसमें आपका ज़्यादा खर्चा भी नहीं आएगा, लेकिन लुक अच्छी एक इंटरनेशनल लुक दे देता है। तो ज़रूरी नहीं कि आपने हमेशा टाइलिंग का वर्क ही करना है, अगर जो आपने टाइलिंग का वर्क नहीं करना, आपने सिंपल घर भी रखना है तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। कितना सुंदर है, ग्रे लुक में अच्छा डिज़ाइन दे देता है, तो आप भी इसी तरीके से कर सकते हैं। अब चलते हैं हम नेक्स्ट होम की तरफ, जो कि एक प्रीमियम लुक का डिज़ाइन है। फ्रेंड्स देखिए हमने इसके अंदर एक ब्लैक कलर का अच्छा लुक है और इसमें हमने सिंपल एक थोड़ी जगह पे हमने नॉर्मल हमने टाइलिंग का वर्क किया हुआ है और बाकी हमने ग्लास का प्रॉपर जो हमारी ग्लास वर्किंग है, तो ये एक अच्छा लुक मॉडर्न लुक का डिज़ाइन है। front elevation है, देखिए कितना सुंदर है। ये सिर्फ 20 फुट की चौड़ाई में front elevation है, देखिए कितना सुंदर है। इसमें हमने जो हमने डोर्स रखे हुए हैं वो तकरीबन 8 या 9 फुट की जो लंबाई पे रखे हुए हैं, तो ये एक अच्छा लुक देता है। साथ में ही हमारी जो विंडोज़ हैं वो 9 फुट, जितना आपका ग्लास का और वुडन का अच्छा वर्क होगा front elevation में उतना अच्छा लगेगा। और साथ में हमने जो घास का अच्छा काम किया हुआ है, घास और टाइलिंग का अच्छा काम किया है। अब चलते हैं नेक्स्ट घर की तरफ। इसके अंदर भी देखिए कितना अच्छा front elevation है। ये एक तकरीबन 30 फुट की front elevation है, कितनी सुंदर है। इसके अंदर हमने बीच में सिर्फ एक पैच बनाया हुआ है जिसके अंदर हमारी टाइलिंग का वर्क है और हमने सिर्फ कोई प्लेन रखा हुआ है और साथ में हमने जो इसके अंदर पाइपिंग का अच्छा इस्तेमाल किया हुआ है और देखिए कितना अच्छा लुक दे रहा है। और आप भी इसी तरीके से अपने घरों को डिज़ाइन कर सकते हैं। ये एक नया लुक का डिज़ाइन है। इसी तरीके से आप टाइलिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। टाइलों के साथ साथ हमारी जो ग्रे और मैं ब्राउन का एलिवेशन के अंदर दिखा रहा था पहले भी आपको, तो इसी तरीके से आप भी डिज़ाइन कर सकते हैं। फ्रेंड्स ये एक बहुत ही इंटरनेशनल लुक दे देता है आपके घर को, बहुत ही सुंदर, क्योंकि first impression is the last impression. देखिए इसमें सिर्फ हमने ग्लास की रेलिंग्स लगाई हुई हैं। ये सिंपल नॉर्मल बजट होम है, इसके अंदर हमने सिर्फ ग्लास की रेलिंग लगा दी। आपने सिंपल स्टील की रेलिंग लगा देंगे तो तब भी काम चल जाएगा। देखिए स्टील की रेलिंग लगा रखी है और ग्लास का बिल्कुल भी काम नहीं है, तो इसकी तरीके से आप भी इसमें सिंपल कर सकते हैं। इसी तरीके से हमने जो ग्रिल्स हैं वो हमने ब्राउन कलर की कर दी हैं, तो इसको लुक एक लाइट ब्राउन और डार्क ब्राउन का लुक आ जाता है। एक तो एक कलर कॉम्बिनेशन के साथ अगर जो आप चलेंगे तो आपका लुक्स अच्छे आ जाएंगे front elevation के अंदर, क्योंकि front elevation ही हमारी सबसे पहले दिखती है घर के अंदर। घर में घुसने से पहले ही बंदा एक नज़र front elevation पर ज़रूर मारता है कि बंदे ने कि क्या कारीगरी कर रखी है। तो इसी तरीके से आप भी कर सकते हैं। देखिए इसमें हमने सिंपल ग्लास की रेलिंग्स लगाई हुई हैं और स्टील के साथ कितना सुंदर काम है। इसके अंदर पूरा प्रॉपर टाइलिंग का काम किया हुआ है front elevation के अंदर। एक ये अच्छा लुक दे रहा है पूरे घर को। देखिए हमने अलग अलग बालकनीज़ बना दी हैं, उस तरीके से आप भी अपना अलग अलग डिज़ाइन कीजिए। देखिए इस तरीके से आप मेरे इस वीडियो से आप अपनी हेल्प ले सकते हैं कि किस तरीके से आप भी डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। ये एक इंटरनेशनल लुक डिज़ाइंस दे देते हैं आपको, एक जो आपके घर में घुसने से पहले ही आपको आपके घर के बारे में सब कुछ बता दे। तो एक front elevation ही एक ऐसी चीज़ है जो आपकी लुक बता देती है फ्रेंड्स।
अभी तक मैंने आपको 12 एलिवेशंस दिखा चुके हैं। अब चलते हैं 13th elevation की तरफ, जो कि बहुत ही सुंदर है। ये तकरीबन 40 फुट का फ्रंट है फ्रेंड्स, देखिए कितना सुंदर लुक दे रहा है। और ये 3 स्टोरी का एलिवेशन है, कितना सुंदर है। ब्राउन लुक का वर्क है, ब्राउन टाइलिंग का वर्क है। साथ में हमने MDF जाली पूरी की पूरी टॉप तक हमने डाली हुई है। तो इस तरीके से आप भी स्टील की जाली कटवा के उसको उस तरीके से करवा सकते हैं। ये एक इंटरनेशनल लुक दे देती है घर को, एक लुक, सुंदर लुक दे देती है, वाइट लुक का घर दे रही है साथ में। और साथ में हमने पाइपिंग का इस्तेमाल कर दिया है, जो पाइप्स है, जो स्टील की रेलिंग्स है। इस तरीके से आप भी front elevation को पूरा अच्छे से डिज़ाइन कर सकते हैं। हमने डार्क ब्राउन कलर की जो इसके अंदर विंडोज़ रखी हैं, तो आपने भी एक कलर का कॉम्बिनेशन जब भी आर्किटेक्ट से आप बनवाएँ तो कलर कॉम्बिनेशंस का हमेशा ध्यान रखें, क्योंकि कलर कॉम्बिनेशन अगर जो आपने एक भी अटपटा रंग लगा दिया तो वो आपके घर को बिल्कुल ही अच्छा नहीं, सुंदर नहीं दिखाएगा। तो इसी तरीके से आप भी front elevation का पहले से ही ध्यान रखें कि front elevation पे क्या कलर कॉम्बिनेशन होगा, और आर्किटेक्ट जिस तरीके से कलर कॉम्बिनेशन बताता है फ्रेंड्स, आप उसी तरीके से उसको इस्तेमाल कीजिए। फ्रेंड्स ये जो घर हैं ये सारे के सारे Chandigarh के पास में। अगर जो आपने पर्सनली इसको ख़रीदना है फ्रेंड्स, तो नीचे दिए गए मोबाइल नंबर पर आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मैं इसको आपको ख़रीदने में हेल्प कर सकता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इसमें ब्राउन टाइलिंग का कितना सुंदर वर्क है। अब चलते हैं नेक्स्ट एलिवेशन की तरफ, जो कि है तकरीबन 22 फुट चौड़ाई में है और इसमें हमने बहुत ही सुंदर अच्छा ग्रे टाइलिंग का जो इटालियन टाइल टाइप्स मार्बल चल रहे हैं, इटालियन टाइल चल रही हैं, उस तरीके से किया हुआ है। और इसमें हमने स्मॉल बालकनी रखी है, दूर की दूर बालकनी रखी है, साइड में रखी है। और इसके अंदर हमारी front elevation पे कितना सुंदर काम करा हुआ है। देखिए आराम से ये एक बार ही हमारी मेंटेन हो गई, इसमें हमें बार बार पैसे खर्चने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जो टाइलिंग है वो सालों साल चलती है, आपका लुक वैसे का वैसा ही रखेगा। लेकिन अगर जो आप कोई भी वाटर प्रूफ पेंट भी ले लें, चाहे कुछ भी ले लें, कि वो ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। कहने को तो रहते हैं कि 5 साल की वारंटी है, लेकिन वो 3-4 साल बाद भद्दे हो जाते हैं, क्योंकि जब हमारी एसिडिक रेन या कोई रेन होती है, बारिश होती है, तो उसमें दिक्कत आ सकती है फ्रेंड्स। अब चलते हैं हम नेक्स्ट एलिवेशन की तरफ। ये भी छोटी एलिवेशन है काफ़ी, ये 20 फुट की एलिवेशन है। इसमें भी हमने ग्लास का वर्क किया है। जितना भी आप अपने घरों के अंदर रखेंगे, आप हमेशा ध्यान रखें कि आप जितने जितने प्लांट्स रख सकते हैं front elevation के ऊपर, आपकी लुक उतनी सुंदर आएगी। आप ग्लास का जितना काम करेंगे, जितना आप वुडन का काम करेंगे, उसी हिसाब से आपका घर उतना सुंदर लग सकता है। और आप जितनी ज़्यादा कारीगरी दिखाएंगे, मतलब कि आप कुछ कुछ अलग अलग तरीके की कारीगरी दिखाएंगे, तो वो एक अलग ही लुक दे देता है घर को। देखिए front elevation में सिंपल हमने लाइट ब्राउन का काम किया हुआ है, लाइट ब्राउन और डार्क ब्राउन का कलर कॉम्बिनेशन। तो आप हमेशा कलर कॉम्बिनेशन का पूरा का पूरा ध्यान रखें एक front elevation को काम करते समय, तो ये एक अच्छा लुक दे देता है साथ के साथ। फ्रेंड्स ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, ये सारे के सारे घर Chandigarh के पास में है। अगर जो आपने physically विजिट करना है या आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबा दें और बेल आइकन को भी दबा दें।
फ्रेंड्स, मैं आपका फ्रेंड Anshul हूं और आपने मेरी वीडियोस पहले भी देखी होंगी, front elevation से लेके किचन डिज़ाइन से लेके एवरीथिंग। मैं इनको घरों को बेचने ख़रीदने का काम है। मैं इनके एलिवेशन को आपको इसलिए बता रहा हूँ कि एक एजुकेशनल पर्पज़ से बता रहा हूँ, इसमें मेरा कुछ वो नहीं है, मैं आर्किटेक्ट का काम नहीं करता। लेकिन आप अगर जो हेल्प की ज़रूरत से आप चाहते हैं तो इन वीडियोज़ को आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं जो कोई घर बना रहा है। तो front elevation एक फर्स्ट डिज़ाइन होता है घर का, तो इस तरीके से आप भी अपने घरों को डिज़ाइन कर सकते हैं। ये एक सुंदर डिज़ाइंस दिखाए हैं मैंने। इसके अंदर आपको 15 फ्रंट एलिवेशंस दिखाई हैं जो कि टॉप मोस्ट डिज़ाइंस हैं इंडिया में के अंदर। अभी तक इतने डिज़ाइंस अच्छे सुंदर आपने नहीं देखे होंगे किसी भी वीडियो के अंदर। फ्रेंड्स, अगर जो मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबा दें और बेल आइकन को भी दबा दें। मिलते हैं अगले वीडियो में फ्रेंड्स, धन्यवाद दोस्तों।